हेलो एवरीवन, जय माता दी, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? होप आप सब बहुत अच्छे होंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, जो लोग मेरे वीडियो पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करिएगा फ्रेंड्स। और यहाँ मॉर्निंग की शुरुआत हो गई है मेरे एक्सरसाइज के साथ और बच्चे अभी सभी स्कूल चले गए हैं क्योंकि सभी बच्चों का चल रहा है एग्ज़ाम। और उन लोग के जाने के बाद जो मेरे घर के काम होते हैं, झाड़ू मैं कर ली हूँ घर और बाहर दोनों। उसके बाद फिर मैं बैठ गई हूँ यहाँ योगा करने और योगा में मैं तीन योगा करती हूँ, अनुलोम विलोम, कपालभाति, मंडूक आसन। और ये जो तीनों आसन है ना, ये पाँच पाँच मिनट का होता है और इससे जो है अनुलोम विलोम कपालभाति से आपका जो पेट है ना वो अंदर जाता है, पेट का फैट कम करता है। अगर आप कपालभाति करेंगे तो बहुत अच्छा आसन है। तो बस देखिए यहाँ मैं कर रही हूँ मंडूक आसन। तो सांस को भरते हुए छोड़ देंगे। उसके बाद यहाँ जो मुट्ठी में बांधी हूँ ना, ये नाभि के पास दबाते हुए नीचे ऐसे झुकना है और कोशिश कीजिए एक मिनट तक सीधे सिर रखना है और ऐसे ही करना है। तो बस ये करने के बाद यहाँ पे जो जो एक्सरसाइज हमें आते हैं वो सब मैं कर लेती हूँ फ्रेंड्स। और ये वाला भी जो एक्सरसाइज है ना बेली फैट के लिए बहुत अच्छा है। उसके बाद फिर यहाँ मैं कर रही हूँ रनिंग। रनिंग मैं सौ बार करती हूँ। तो फ्रेंड्स, हम लोग को अगर स्वस्थ रहना है पूरी लाइफ तो अपने लिए टाइम ज़रूर निकालना है, क्योंकि हम लोग फैमिली के लिए तो टाइम निकाल लेते हैं लेकिन हम लोग अपने लिए टाइम नहीं निकाल पाते हैं। और अगर हम लोग ये सोचेंगे ना अच्छा अभी बाद में करेंगे, अभी बाद में करेंगे, तो फिर वो बाद में कभी नहीं आता है। और हम लोग दिन भर ना हम लोग अपने काम में ही बिजी रहते हैं, तो इसलिए हम लोग को अपने लिए भी टाइम निकालना होगा। तो इसीलिए मैं क्या करती हूँ, सब लोग चले जाते हैं, उसके बाद अपने काम में लगी रहती हूँ, उसके उसी में मैं अपने लिए भी टाइम निकालती हूँ। निकाल लेती हूँ तो निकल जाता है, नहीं तो थोड़ा सा भी टालती हूँ ना कि बाद में करूँगी तो फिर नहीं हो पाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जितने भी मेरे एक्सरसाइज है ना सभी पूरी बॉडी के फैट को कम करने के लिए हैं। और एक्सरसाइज मेरी हो गई थी। उसके बाद यहाँ पे मैं बना आज बना रही हूँ ना चौराई की, चौराई का साग और इसमें वाइट वाला चौराई है और थोड़ा सा पालक है, तो दोनों मैं साथ में ही बना लूँगी। और अगर आप अपना वेट लूज़ कर रहे हैं तो हरी साग सब्जियाँ खाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और अभी बारिश का टाइम है ना, तो हरी हरी सब्जियाँ मार्केट में बहुत ज़्यादा हैं और अच्छी अच्छी सब्जियाँ मिल जाती हैं। तो बस सब्जी मैं काट करके धो के रख ली थी और उसके बाद फिर मैं यहाँ मैं अपना जो रात में ही जीरा को भिगा दी थी और जीरा को भिगा करके मैं उसको गर्म कर ली हूँ। और उसके बाद मैं इसमें नींबू डाल करके और हल्का गुनगुना रखता है पानी और उसमें मैं एक नींबू डाल ली हूँ और बस इसको बैठ करके आराम से सीप सीप करके पीऊँगी।
और जीरा पानी बहुत अच्छा फैट कटर ड्रिंक है, मैं शुरू से ली हूँ ये सब ड्रिंक। और फ्रेंड्स देखिए, मैं साग ना मतलब जैसे साग एक तरफ़ मैं चढ़ा दी थी, हल्का सा नमक डाल के बॉयल कर लेती हूँ। बॉयल हो जाता है साग ना, बहुत जल्दी झटपट बन जाता है। और यहाँ मैं आप लोग को जीरा दिखा रही हूँ कि जो मैं पानी, जीरा का पानी पी ली हूँ ना, जीरा ऐसे रख देती हूँ। जीरा सूख जाता है तो उसको क्या करती हूँ, किसी भी सब्ज़ी में डाल देती हूँ या तो दाल फ्राई कर देती हूँ, क्योंकि मैं जीरा को फेंकती नहीं हूँ। और उसके देखिए फ्रेंड्स, मेरा उधर इधर मैं क्या की हूँ कि तेल डाली हूँ और तेल मैं बहुत कम डाली हूँ, आप लोग देखें ये दो चम्मच ही सिर्फ तेल है। और यहाँ पे मैं प्याज, लहसुन ये सब डाल करके साग को बना दी थी और जब वो बॉयल हो जाता है ना, फटाफट बन जाता है। उसके बाद बनाना था आज ये कद्दू, और कद्दू, ये कद्दू ना बिल्कुल ग्रीन था और बहुत अच्छा था, तो हार्ड नहीं था, इसका जो स्किन है ना वो हार्ड नहीं था। तो ऐसे मैं स्किन के साथ ही कट कर लेती हूँ कद्दू को और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। और लास्ट में उसे अमचूर पाउडर डाल देती हूँ। और यहाँ पे मैं जो नाश्ता है वो मैं बना ली थी, उसके बाद फिर नहा धो करके आ गई हूँ पूजा करने के, पूजा पाठ हो गया था। उसके फ्रेंड्स मैं यहाँ लेके अभी जो टाइम हो रहा था ना, साढ़े बारह लगभग बज रहा था, मैं देखी नहीं हूँ, अंदाज से ही बोल रही हूँ। लेकिन पूजा करने के बाद लग गई थी भूख और मैं यहाँ पे स्प्राउट ले ली हूँ और इसमें डाल ली हूँ टमाटर और चुकंदर था, बीट जिसको बोला जाता है, सब कुछ था।
गुड आफ्टरनून कैसे हैं आप सब? होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। और अभी बज रहा है पौने बारह हो रहा है फ्रेंड्स, और काम मेरा सब कुछ हो गया था, बच्चे स्कूल गए हैं, बारिश यहाँ ना बहुत ज्यादा हो रहा है, मतलब पाँच छह दिन से ना कंटिन्यू बारिश हो रहा है, बारिश मतलब रुक नहीं रहा है। तो लेकिन मेरा पूजा पाठ सब कुछ हो गया था और आजकल मैं कर रही हूँ इंटरमीडिएट फास्टिंग। तो फ्रेंड्स आज यही इसीलिए मैं ना काउंट करती हूँ कि सोलह घंटा सत्रह घंटा हो जाए तभी मैं खाऊं। तो मैं शाम में खा, कल रात में जो मेरा डिनर हुआ था फ्रेंड्स तो हुआ था आठ बजे, अभी पौने बारह हो रहा है। तो मैं अपना ब्रेकफास्ट लेके आ गई हूँ। और इंटरमीडिएट फास्टिंग में ना सोलह घंटा आपको कुछ भी नहीं खाने होते हैं। अगर आप लेना चाहते हैं तो लिक्विड चीज ले सकते हैं कि जैसे आप पानी अच्छे से पीजिए। लेकिन मैं क्या करती हूँ फ्रेंड्स कि जो मेरा मॉर्निंग का ड्रिंक रहता है वो मैं लेती हूँ। तो पहले तो धनिया पानी, जीरा पानी और मेथी पानी, सौंफ पानी ये सब कुछ लेती थी, लेकिन आजकल जब से गर्मी स्टार्ट हुआ है तो मैं नींबू शहद ये पानी लेती हूँ, तो वो मैं ले लेती हूँ। और उसके बाद मेरी गुड़ वाली चाय नहीं छूटती है फ्रेंड्स, तो गुड़ वाली चाय मैं लेती हूँ, शुरू से ही लेती हूँ जब से मैं वेट लॉस कर रही हूँ। लेकिन हाँ फ्रेंड्स मैं चीनी बिल्कुल नहीं लेती हूँ करती हूँ। तो अभी मैं खाने जा रही हूँ स्प्राउट, और इसमें मैं पनीर डाल ली हूँ, चने हैं और मूंग है और नींबू है, ये सब डाल के मैं इसको भी बत्तीस बार चबा चबा के खाऊँगी। और इससे आपका कॉन्स्टिपेशन का भी समस्या खत्म हो जाता है। इसमें बहुत ज्यादा प्रोटीन है और आपको आप बहुत देर तक पेट भी भरा रहता है। तो फ्रेंड्स इसको जरूर खाना चाहिए अगर आप अपना वेट लूज कर रहे हैं तो। तो फ्रेंड्स देखिए मैं थोड़े थोड़े लूंगी, इसको भी बत्तीस बार चबा चबा के खाऊंगी।
तो फ्रेंड्स थोड़े थोड़े करके और इसको मैं चबा चबा के खा लूँगी। और फ्रेंड्स इसमें वही था, ढेर सारा सैलेड था, थोड़ा सा पनीर था और मैं ना ज़्यादा बना ली थी क्योंकि हस्बैंड भी बोल रहे थे कि मैं भी खाऊंगा, तो मैं उनको दे दी थी। और मैं यहाँ बैठ के आराम से चबा चबा के खा ले रही हूँ।
तो फ्रेंड्स, और मेरा ब्रेकफास्ट हो गया डेढ़ घंटे, और मैं भी ग्रीन टी बना के आई हूँ। अभी मतलब गैस ऑफ़ कर दी हूँ, ग्रीन टी डाल दी हूँ और तीन मिनट के बाद जो है उसको छान लूँगी। और अभी मेरे यहाँ बहुत ज़्यादा बारिश हो रहा है, कपड़े भी डाल दी हूँ मशीन में धोने के लिए, क्योंकि सभी कपड़े ना मशीन में पड़े हुए थे। पाँच छः दिन से कंटिन्यू बारिश हो रहा है और यहाँ पे देखिए, बस यही जगह है, यही जितने कपड़े डालने हैं डाल सकती हूँ। तो जगह नहीं है कपड़े डालने के लिए तो मशीन में सभी कपड़े डाल दी हूँ और मशीन में साफ़ हो जाएगा, फिर स्पिन कर दूँगी तो कुछ कपड़े कुछ हद तक मशीन में ही सूख जाते हैं। उसके बाद फिर क्या करूँगी ना कि ला कर इधर उधर अंदर में इधर उधर डाल दूँगी तो सूख जाएगा। और मैं भी आप लोग को दिखाती हूँ, बारिश बहुत ज़्यादा हो रहा है। और मेरे यहाँ ना मतलब ऊपर से पानी पूरा गिरता है ना तो ये सीढ़ी से नीचे आता है तो अभी थोड़ा धीरे धीरे हो रहा, कभी धीरे धीरे हो जा रहा, कभी तेज से हो जा रहा। तो जब तेज से आता है ना, पूरा ये पानी इधर बहता है, इसको भी साफ़ करना पड़ता है, इसीलिए काई काई जैसा है। और अभी मैं आप लोग को दिखाती हूँ बाहर में कितना अच्छा बारिश मतलब बहुत ज़्यादा बारिश हो रहा है। इतना ज़्यादा बारिश भी ना अच्छा नहीं लगता है। तो मैं भी आप लोग को दिखा रही हूँ। देखिए बहुत ज़्यादा बारिश हो रहा है। चलिए ग्रीन टी छान लेती हूँ।
और फ्रेंड्स यहाँ पे मेरा ग्रीन टी तैयार हो गया है। तीन चार मिनट हो गया था पानी गर्म करके, फिर मैं गैस ऑफ़ कर देती हूँ, उसमें ग्रीन टी डाल के छोड़ देती हूँ तीन मिनट तक और उसके बाद छान के पी लेती हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अगर आप भी अपने वज़न कम करने के लिए सभी तरीके अपना के थक चुके हैं, आपका वज़न कम नहीं हो रहा है तो एक बार इस फार्मूले को करके देखिए, आपका वज़न हंड्रेड परसेंट कम होगा फ्रेंड्स। और मेरा भी बहुत ज़्यादा वज़न कम हो गया है। मैं सपने में भी नहीं सोची थी कि मैं सिर्फ घर के खानों से और अपने एक्सरसाइज करके और आज अपना वज़न कम कर लूँगी। तो फ्रेंड्स आप भी ज़रूर करिए। बत्तीस बार बहुत अच्छा formula है, इसमें आपको एक पैसे भी नहीं देने पड़ते हैं, आपका वज़न कम होगा, साथ ही आप बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक फील करेंगे, आपकी छोटी छोटी बीमारियाँ ठीक होने लगेंगी। और फ्रेंड्स यहाँ पे मेरा जो हो गया था लंच का टाइम, और आज मैं लंच थोड़ा सा लेट में कर रही थी और टाइम अभी हो रहा था तीन बज रहा था, तो मैं ले ली थी यहाँ पे साग और कद्दू की सब्जी और दाल और एक रोटी, एक रोटी के मैं पच्चीस टुकड़े कर लेती हूँ। और सैलेड था, सैलेड में बीट था और चुकन बीट था और खीरा था फ्रेंड्स, वो मैं खा खा ली थी। और खाने के एक घंटे के बाद फिर मैं ले ली थी ग्रीन टी। और यहाँ पे हो गया डिनर का टाइम, तो मैं यहाँ आटा लगा ले रही हूँ, आटा लगा के रख देती हूँ तो पंद्रह बीस मिनट में ना बहुत अच्छा मतलब सॉफ्ट सी रोटी बन जाती है। और इधर मैं एक तरफ चढ़, आज गोभी की सब्ज़ी बनाऊँगी और मैं इधर देखिए हनुमान चालीसा लगा के मोबाइल में रख लेती हूँ। गाना सुनते सुनते ना मेरे सभी काम हो जाते हैं और हमें बहुत अच्छा लगता है ये सब। और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मैं गोभी को बॉयल कर ली थी हल्का सा नमक डाल के, क्योंकि आजकल कीड़े वगैरह आते हैं ना और जो भी केमिकल रहता है निकल जाता है। तो बस गोभी को हल्का सा मैं तेल डाली थी एक चम्मच और इसको फ्राई कर लूँगी और साथ ही इसमें ऊपर से डाल दी थी नमक और सूखी सी सब्ज़ी बनाऊँगी फ्रेंड्स। और बस रात में भी यही रोटी सब्ज़ी ही रहेगा मेरा। और मैं जो है ना मतलब दिन में ही जो स्प्राउट लेना रहता है या फ्रूट लेना रहता है तो वो मैं ब्रेकफास्ट में लेती हूँ। और लंच में अगर हमें भूख रहती है तो मैं खाती हूँ, अगर भूख नहीं रहती है तो फिर मैं लंच स्किप कर देती हूँ। जब आपको भूख लगे तभी आप खाइए, अगर आपको भूख नहीं लगी है तो आप खाना बिल्कुल नहीं खाइए, क्योंकि भूख नहीं लगे रहने पे खाना खाने पे ना वही फैट में कन्वर्ट होता है। तो इसलिए फ्रेंड्स, और आप लोग कोशिश कीजिए कि डिनर जो है आप जल्दी कीजिए, अगर आप कर सकते हैं तो साढ़े छः सात बजे तक कर लीजिए, बहुत अच्छा है। लेकिन अगर आपके पास नहीं टाइम होता है, बहुत लोगों के पास बहुत सारा प्रॉब्लम रहता है, तो आप आठ बजे तक कर लीजिए। मैं भी सात, साढ़े सात, आठ बजे तक कर लेती हूँ, क्योंकि हस्बैंड भी हैं, आ जाते हैं। कभी-कभी ऐसा सिचुएशन आ जाता है कि आप खाना तो बना लेंगे लेकिन आप डिनर नहीं कर पाते हैं। तो बस मैं यही सब करके मैं आज अपना जो है ना वज़न कम कर ली हूँ और बहुत अच्छा लगता है। और फ्रेंड्स, और कोई भी हार्ड नहीं, इसमें बिल्कुल एक पैसे भी नहीं लगाने पड़ते हैं, घर में ही घर के खानों से ही आपका वज़न कम हो जाता है। तो देखिए यहाँ पे मैं ले ली थी दो रोटी और वही फिर सैलेड और थोड़ी सी गोभी की सब्ज़ी थी। तो मैं आलू थोड़ा सा कम लेती हूँ, कोई भी सब्ज़ी मैं बनाती हूँ ना जिसमें आलू मैं डालती हूँ तो आलू मैं कम लेती हूँ। आलू, चीनी, चावल, ये सब मैं तो मैं चीनी और आलू मैं बहुत कम लेती हूँ। चावल तो मैं खा ही लेती हूँ और दो एक दिन पे चावल ले ही लेती हूँ थोड़े बहुत।